सो now IREDA limited अब देखिए एक सौ इक्यावन रुपए पचास पैसे का प्राइस आ चुका है और यहाँ पर स्टॉक में तीस परसेंट की गिरावट हो चुकी है। तो अभी यहाँ पर ना क्या बाय करने का समय आ चुका है, क्योंकि यहाँ पर ना तीस परसेंट की गिरावट इस पीएसयू में हो चुकी है, या फिर अभी रहन दें क्योंकि यहाँ पर और ज़्यादा गिरावट बढ़ने वाली है। तो अभी दो घंटे पहले एक आर्टिकल पब्लिश हुआ है और यहाँ पर 30 परसेंट स्टॉक डायब हो चुका है फ्रॉम रिकॉर्ड हाई। तो यहाँ पर एनालिस्ट क्या कह रहे हैं, उनकी बात क्या कह रही है, चार एनालिस्ट यहाँ पर कुछ कह रहे हैं जो कि आपको सुनना चाहिए। और बीआरएस ट्रेंड यहाँ पर जो है चालू है, थोड़ा सा और इंक्रीज हो सकता। तो अभी अगर आप देखें टेक्निकल एनालिस्ट का कहना है कि एक सौ चालीस रुपए का इस सब इस काउंटर के अंदर सपोर्ट हमें देखने को मिलता है और यहाँ से एक सौ सत्तर रुपए की हायर साइड देखने को मिल सकती है। और अगर एक सौ सत्तर रुपये निकाला तो और यहाँ पर जो है हायर साइड देखने को मिलेगी। प्रभुदास लीलाधर के यहाँ पर जो है एक टेक्निकल एनालिस्ट हैं जो कि यहाँ पर कह रहे हैं कि नेक्स्ट सपोर्ट जोन जो है ना वो एक सौ पच्चीस, एक सौ पचपन था और अब यहाँ पर क्रूशियल सपोर्ट जोन जो है वो 139 है। अगर 139 टूटा इनके हिसाब से यहाँ पर जो है और तेज गिरावट देखने को मिलेगी, लेकिन अगर बच गया तो 170 से 173 तक का यहाँ पर जो है आपको अपसाइड देखने को मिलेगी। 139 से 155 तो टूट गया है। और टिप्स टू ट्रेड का कहना है कि यहाँ पर एक सौ पचहत्तर रुपए एक स्ट्रॉन्ग यहाँ पर रेजिस्टेंस है इस स्टॉक के अंदर, 141 यहाँ पर सपोर्ट है और अगर इसके नीचे यहाँ पर क्लोज हो जाता है, 141 के नीचे गलती से क्लोज हो गया तो कहीं ना कहीं आपको एक सौ बाईस रुपए नियर टर्म में आते हुए ये स्टॉक देखने को मिल सकता है। यहाँ पर बाकी एनालिस्ट का अगर आप देखें आनंद राठी के यहाँ से क्या कहा गया है तो यहाँ पर एक सौ चालीस रुपए का सपोर्ट, एक सौ साठ रुपए की तरफ रेजिस्टेंस। फर्दर यहाँ पर अगर एक सौ साठ रुपए ट्रिगर हुआ तो एक सौ पचहत्तर तक की अपसाइड है और पॉसिबल है ये एक महीने के अंदर एक रेंज में रहे, 135 से 180 रुपए की रेंज में आपको ये देखने को मिले। बाकी डीआरएस फिनवेस्ट यहाँ पर जो है बता रहे हैं तो एक सौ बीस रुपए तक के लेवल आपको इस स्टॉक के अंदर देखने को मिल सकते हैं। तो ये सब है बात है जो कि एनालिस्ट कह रहे हैं। बीआरएस ट्रेंड भी है, बुलिश ट्रेंड में हो सकता है अगर ये सपोर्ट बच गए, बट एक्चुअल में होना क्या है, कहां तक की गिरावट दिखती है, चार्ट को एनालाइज करके देखना पड़ेगा। तो अभी हो भी क्यों ना, आप देखेंगे 2024 से शुरुआती आप देखें कैंडल कुछ इस तरीके के, आधी तेजी तो गई, आधी तेजी गायब हो गई है इस स्टॉक के अंदर, बची कुछ तेजी है, अगर वो बच गई तो ज़्यादा बेहतर है, अदरवाइज यहाँ पर जो है और गिरावट आ सकती है। यहाँ पर अगर आप देखें पाँच परसेंट वाले सर्किट में कुछ ऐसा ही होता है, मतलब ना तो आपको मूव करने की जगह है। एक और मैं आपको बत-, बात बताऊं, इस स्टॉक के अंदर इतनी बड़ी प्रॉब्लम नहीं आती, ये पाँच परसेंट का सर्किट जो है ना वो काफ़ी दिक्कत दे रहा है। पाँच परसेंट के सर्किट में ना आप इंटरडे सही से कर सकते हैं, ना आप कुछ यहाँ पर शॉर्ट कर सकते हैं, कुछ भी नहीं हो सकता। तो वो पाँच परसेंट की सर्किट की वजह से ज़्यादा हमें प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। अब कोई बहुत बड़ा यहाँ पर जो है ना तो अपसाइड देखने को मिल सकता है ना डाउन साइड देखने को मिल सकता है। ट्रेडर्स का एक इंटरेस्ट जो है वो हटा हुआ है इस काउंटर से, तो वो एक बड़ी बात है।
पाँच परसेंट का सर्किट तभी हटेगा जब ये एक नॉर्मल वे में वर्क करेगा, यानी कि जो आपको सर्किट देखने को मिल रहे हैं ये सबसे घातक है, ये टाइम पीरियड और बढ़ा रहा है पाँच परसेंट की सर्किट की। जब ये नॉर्मल होगा ना, सर्किट नहीं मारेगा कुल मिलाकर, तब जाकर यहाँ पर जो है ये ट्रेडिंग का जो लिमिट है वो बढ़ती हुई नजर आएगी, यानी कि सर्किट की लिमिट जो है वो बढ़ती हुई नजर आएगी, लेकिन उसके लिए भी काफ़ी दिन चाहिए होंगे। तो पाँच परसेंट की सर्किट की वजह से ज़्यादा प्रॉब्लम है, और अगर ये स्टॉक ऐसे ही करता रहा पाँच परसेंट की सर्किट में up down up down up down, तो इसमें कोई भी यहाँ पर जो है आपको बेनिफिट नहीं मिलने वाला, ये बात आप समझ लीजिए। तो अभी अगर आप डेटा देखें टेक्निकल का, तो यहाँ पर इंडिकेटर्स क्या कह रहे हैं भैया, आरएसआई कहाँ पर है, 47.67 का आरएसआई था तेईस को, आज यहाँ पर जो है मार्केट ओपन हुआ, आप देखेंगे आज की डेट में आरएसआई 42 के अराउंड पहुंच चुका है। तो अभी यहाँ पर ना जाने को कितना जा सकता है, जाने को तो 20 का आरएसआई भी जा सकता है, लेकिन क्या वहां बेचने की जगह होती है? बिल्कुल भी नहीं होती है, बिल्कुल भी नहीं होती है। अगर आपने हायर साइड ले रखा है इस स्टॉक को, ध्यान दीजिएगा, अगर और गिरावट यहाँ पर बढ़ती है आरएसआई पर नजर रखिएगा, अगर वो इक्का दुक्का इधर की तरफ आता है, आपको गलती से हटना नहीं है। अगर आप हट गए उस जगह पर और वहां से ये पकड़ लेगा तेजी, ये ध्यान रखिएगा, 20 का आरएसआई बहुत कम होता है, वहां से तेजी बननी है। अभी यहाँ पर जो है अपने को 22 का आरएसआई ज्यादा देखने को मिल रहा है। अगर गिरावट आती है 20 के आरएसआई तक हम आते हैं, तो आपको ध्यान में रखना है कि भैया हमें बेचना नहीं है, ये हायर साइड ही जाएगा, फिर वहां से जितना पुल बैक दे, लेकिन पुल बैक जरूर देगा। और देखिए माने चाहे ना माने, स्टॉक काफी हाई वैल्यू पर बैठ गया, ये ध्यान रखिएगा। उन लोग को अच्छा लग रहा होगा जिन्होंने निचले लेवल पर खरीदारी कर ली थी, आज ना वो सब टेंशन में होंगे कि एक अच्छा खासा हमने गेन जो है वो छोड़ दिया। बहुत लोग आके बोलेंगे कॉन्फिडेंट है वगैरह वगैरह, वो कॉन्फिडेंट है, सब कुछ है, बट एक्चुअल में आप देखेंगे आप प्राइस टू बुक वैल्यू 5 के आसपास पहुंच गए, 5 गुना। और आप सोचिए 215 पर थे तो आप कितना गुना वर्क कर रहे थे। तो वो सब डिस्काउंट होता है एक टाइम पर आके, लिक्विडिटी सब कुछ नहीं होती है। एक टाइम पर लिक्विडिटी जब हटती है ना, तब असली खेल स्टार्ट होता है, वो गेम स्टार्ट हुआ है। और आप देखें अभी वैल्यूएशन कहाँ पर आ गई है, क्या आप बहुत महंगे रह गए हैं? अगर आप देखेंगे प्राइस टू बुक वैल्यू के हिसाब से बहुत महंगे हैं, बट अगर आप देखेंगे पी रेशियो ये 47 का नहीं है, ये करेक्ट करिए, इसके अंदर एक क्वार्टर की अर्निंग जो है वो जुड़ी नहीं है। आपका फोर पॉइंट फोर्टी एट के अराउंड का ईपीएस होना चाहिए, जिसके हिसाब से आपका पी रेशियो 33.80 के अराउंड आज के हिसाब से होना चाहिए। 33.80 पर आपका पी रेशियो, इंडस्ट्री भी चल रहा है 24.05 का। आप सोचिए कि आप कहाँ पर थे 240 के 215 के राउंड जब थे, किस जगह पर आपका पी था। तो एक तेजी होती है ना बुल मार्केट में, ऐसे ही होता है। लेकिन जब एक मंदी आती है तब बहुत प्रॉब्लम होती है, कहने की बातें हो जाती हैं कि ये वो ये वो फ्यूचर बड़ा ये सब, आप ना जाने कितने क्वार्टर की अर्निंग्स पचा गए, यही सबसे बड़ी बात रहती है। रिन्यूएबल एनर्जी का नाम लगाया, इसका मतलब ये नहीं कि सब कुछ हो गया, रिप्लेस करेगी रिन्यूएबल एनर्जी आपकी थर्मल पावर एनर्जी को, वो रिप्लेस करेगा, ना कि इससे कुछ चमत्कार होने वाला है कि भैया बस अब यही है, वही सब अर्निंग यहाँ पर जो है ना रहने वाली है। अर्निंग्स में कोई इतना बड़ा पावर कंपनियों की नहीं हो जाए और हर कोई प्लांट नहीं लगवाता है, ये भी ध्यान रखना है। कुछ लगवाएंगे बट हर कोई नहीं लगवाता। यहाँ पर ना अपसाइड जो आप देख रहे हैं ना नियर टर्म में, वो एक इल्यूजन है जिसकी बात कर रहे हैं आप कि अचानक से दस गुना या बीस गुना अर्निंग हो गई, ऐसा नहीं हो सकता है, आप इस बात को समझिए, ठीक है ना, वो तो कहने की बात है। खैर जो भी होगा, बट यहाँ पर ना लॉन्ग टर्म के लिए तो वैसे भी ये है स्टॉक अच्छा। बस क्या हुआ कि लिक्विडिटी की वजह से इस स्टॉक को इतना रिस्की कर दिया रिटेल निवेशकों के लिए कि आगे क्या होगा क्या नहीं होगा, ये काफ़ी रिस्क भरा कर दिया। बस यही है, रिटेल निवेशक के लिए एक खतरनाक चीज़ बना के रखती है और कुछ भी नहीं। लेकिन लंबे नज़रिए से अगर आप इस कंपनी को देखेंगे तो ये सब ना बातें फिजूल लगेंगी, ये महंगा ये सस्ता। लंबे नज़रिए से देखिए ज़्यादा बेहतर है। शॉर्ट टर्म में आपको जो है प्रॉब्लम हो सकती है, लॉन्ग टर्म में इस कंपनी के अंदर प्रॉब्लम नहीं होगी आपको। और लंबा नज़रिया रखेंगे उसमें आप आपकी अर्निंग्स जो है ना कई गुना बढ़ती हुई नजर आएंगी। लेकिन आप बात कर रहे हैं छः महीने की या फिर यहाँ पर जो है दो क्वार्टर या तीन क्वार्टर की, कितना बढ़ लोगे, ये सबसे बड़ी बात आ जाती है कि अचानक से इतना सब कुछ बदल जाएगा आप ही के लिए, तो वो सारी बातें देखने वाली होती हैं। ये तो एक बजट पर्पस तो था ही, बट ध्यान रखिएगा। अब मैं आपको एक पीएसयू की कहानी बताता हूँ। पीएसयू में होना क्या है, पीएसयूज एक बार ना ये झपकी लेंगे, ये कब लेंगे, या तो ये आपका क्यू फोर के नंबर्स के दौरान ले ले, एक डिप आनी है डेफिनेटली, एक डिप आनी, क्यू थ्री में आई, वैल्यूएशन बढ़ गई, अर्निंग्स बढ़ी नहीं बढ़ी। क्यू फोर में भी अगर वैल्यूएशन ऐसी रहती है और अर्निंग्स नहीं बढ़ती है, एक डिप आएगी, उसके बाद आपका यहाँ पर जो है इलेक्शन की वजह से ये स्टॉक्स चलना स्टार्ट होंगे। ध्यान रखिएगा, इलेक्शन की वजह से ये स्टॉक वापस आएंगे, वापस यहाँ पर जो है फेवर में आएंगे, वापस तेजी होगी, वापस पैसा आएगा इनके अंदर, ये ध्यान रखिएगा। लेकिन एक डिप आना बहुत ज़रूरी है, वो कब आएगी पता नहीं है, सिंपल सी बात है। या तो वो क्यू फोर में आ जाए या इलेक्शन के बाद, तो यहाँ पर जो है कंफर्म तो है ही कहीं ना कहीं कि इतना पैसा आ जाएगा इनके अंदर, कहीं ना कहीं जब वो बाहर निकलेगा कमा कर तो वो एक डिप आएगी। तो देखते हैं वो कब क्या रहता है। लेकिन फिलहाल आपका जो है फिफ्टी डेमा जो है वो कहाँ पर, वो है भैया आपका एक सौ चालीस है एक सौ इकतालीस के आसपास।
यानी कि अगर स्टॉक के अंदर और गिरावट आई तो वो कहीं ना कहीं 140 से 141 के अराउंड सुधर सकती है, बिकॉज आपका 50 एम यहाँ पर है स्टिल। यहाँ पर अगर आप देखेंगे, दूसरी बात, अगर ये 141 टूटा कितनी बड़ी और गिरावट आ सकती है। पॉसिबल है आपको 132 की लेवल दिख जाए बिकॉज ऑफ गैप। गैप की वजह से आप, आपको 132 के लेवल देखने को मिल सकते हैं। वहां से आप प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि यस ये हायर साइड जा रहा है या लोअर साइड जा रहा है, सिंपल सी बात है। बट ऐसे में होगा क्या, सबसे बुरा पैटर्न बन जाएगा एम पैटर्न। ये जगह, ये पॉइंट इतना लेवल, इतना क्रूशियल लेवल होगा कि इसको पार करने में ना हालत खराब होगी। जब भी यहाँ पर आएगा एक बड़ी डिप आ सकती है। यस, ये मिड पॉइंट जो है वो इतनी बड़ी यहाँ पर गिरावट लेकर आ सकती है। तो अभी यहाँ पर ना देखना पड़ेगा कि ireda के अंदर क्या है, बट यहाँ पर आप देखेंगे क्या लॉन्ग टर्म के लिए वैल्यू ठीक बैठती है। बाई बुक वैल्यू मेरे हिसाब से अभी ज़्यादा है, बट आप क्यू फोर की अर्निंग्स देखिए, कुछ चेंज अगर होता है, क्योंकि बहुत लंबा टाइम नहीं रह गया, फरवरी तो गई, मार्च स्टार्ट है, अर्निंग सीजन स्टार्ट होने वाला है। आप देखेंगे कि यहाँ पर ireda की अगर अर्निंग बहुत अच्छी आ गई, डेफिनेटली यहाँ पर ये सारी चीज़ें घूमते हुए दिखेंगे और इलेक्शन का फेवर भी रहेगा। तो इतना सब कुछ रहने वाला है। आगे क्या होने वाला है, ये रिटेल निवेशकों ने खुद ही अपना रिस्क बनाया है और वो रिस्क जो है उन्हीं को हानि पहुंचा रहा है, बस ये है। लॉन्ग टर्म के लिए बहुत अच्छी कंपनी है, बट शॉर्ट टर्म में इसको एक क्रिप्टो करेंसी बनाकर रख दिया है। आप समझ सकते हैं ना, क्रिप्टो करेंसी बनाकर रख दिया है। मैं निगेटिव नहीं हूँ, इन बातों से आपको समझ में आ गया होगा कि ये इंसान निगेटिव नहीं है, निगेटिव नहीं है, बट जो रिटेल निवेशकों का जो लॉसेस हो रहे हैं उसका क्या ही होगा। तो वो एक क्रिप्टो बना के रख दिया था, बस चले जा रहे चले जा रहे विदाउट एनी रीज़न। रीज़न क्या था पता नहीं, बस यहाँ पर लिक्विडिटी आ रही है, चल रहे हैं, बट अब जो है वो नुकसान हो रहा है। अब वो कब कवर होगा पता नहीं, तो वो यहाँ पर है। सो उम्मीद है काफ़ी कुछ आपको समझ में आया होगा। खरीदना है तो आपको 132 तक अगर आपको देखे गैप है, गैप फिल हो जाएगा, मेरे ख्याल से इससे ज़्यादा गिरावट नहीं आनी चाहिए। 141 अगर आपको दिख जाए तो गिरावट नहीं आनी चाहिए। एक और बात, कल हो सकता है ये ट्रेंड आपको बदलता हुआ दिख जाए। यस, हो सकता है कि ये पैटर्न आपको जो है कल कुछ दे जाए और यहाँ पर गिरने के लिए तैयार ना हो बल्कि बढ़ने के लिए तैयार हो। तो कल या तो एक उछाल आ गई तो समझ लीजिए ये यहाँ पर ना घूमना स्टार्ट हो गया इसका। अगर कल भी यहाँ पर जो है गिरावट जारी रहती, कल भी अगर क्लोजिंग रहती है तो फिर 141 तो फिर यहाँ पर जो है आपके सामने रखा हुआ है, वहां से घूम जाए तो घूम जाए, अदरवाइज फिर क्या कर सकते हैं। तो वो यहाँ पर है। लेट्स सी, कल का दिन बहुत ही मेक और ब्रेक डे रहने वाला है। अगर कल घूम जाए तो बहुत ही अच्छी बात है। सो उम्मीद है काफ़ी कुछ आपको समझ में आया होगा। एक बार निवेश से पहले आप अपने ब्रोकर या एडवाइजर से जरूर सलाह लीजिए, अदरवाइज आपके सामने ये पॉइंट्स है, आप खुद भी यहाँ पर जो है अपना डिसीजन ले सकते हैं। बेचने से पहले भी आप जरूर सलाह लीजिएगा। तो आपका क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में कहिए और आप दीजिए वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद।